हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि ऑनलाइन घर बैठे फ़ोन के माध्यम से ही Aadhar card के अंदर mobile number को कैसे link कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो को ध्यानपूर्वक समझ लेनी है। देखिए, इसके लिए सबसे पहले आपको अपना फ़ोन को ओपन कर लेना है और फिर किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। फिर दोस्तों आपको टाइप करना है एस एस यू पी, ठीक है, एस एस यू पी आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद इसे आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करोगे ना तो पहला वेबसाइट आएगा, ये Aadhar card का ऑफिशियल साइट है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे इसका ऑफिशियल पेज आपके स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये हो रहा है, कुछ सेकंड तक आपको एटलीस्ट वेट कर लेनी है। अब आपको यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। नीचे आने के साथ में बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा चेक आधार वैलिडिटी, ठीक है। आपको चेक आधार वैलिडिटी के ऊपर क्लिक कर लेना है और फिर दोस्तों यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है। कैप्चा दिया गया, इस कैप्चा को यहाँ पे एंटर करें। प्रोसीड वाला बटन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे आप प्रोसीड वाला पे बटन पे क्लिक करेंगे आपका आधार वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और फिर फाइनली आपका एज बैंड, जेंडर सारा कुछ डिटेल देखने को मिलता है। mobile number का लास्ट का थ्री डिजिट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। भाई मैं यहाँ से आपको ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि आपका mobile number पहले link है या फिर नहीं। अगर link होगा तो लास्ट का यहाँ पे थ्री डिजिट आपको देखने को मिलेगा। अगर link नहीं होगा दोस्तों तो यहाँ पे आपको एन ए देखने को मिलेगा, ठीक है। एन ए का मतलब होता है not available, ठीक। अब भाई आपको सिंपली क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है पोस्ट इन्फो, ठीक है। पोस्ट इन्फो टाइप करने के बाद इस ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। दोस्तों ये ऐप जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऐप है, तो इसमें कोई भी टेंशन नहीं है, आप इसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से इसका ऑफिशियल पेज आपको देखने को मिलेगा और फिर कई सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक ऑप्शन यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट का देखने को मिल रहा है, ठीक है। आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और फिर दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद नया पेज आपके स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले होगा और यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको क्या कहा जा रहा है, नेम, तो भाई आपको अपना नाम डालना है। यहाँ पे address, complete address fill up करना है, पिन कोड यहाँ पे फिलअप करना है, ईमेल एड्रेस को फिलअप करना है। उसके बाद दोस्तों mobile number और यहाँ से सिलेक्ट सर्विस लिखा हुआ है, यहाँ से आपको सर्विस को सेलेक्ट करना है। सर्विस के अंदर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है I P P B Aadhaar services, ठीक है। I P P B Aadhaar services ये आपको सेलेक्ट करना है और फिर आपको नीचे आ जाना है, ठीक। नीचे आने के साथ में एक और सेलेक्ट का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और फिर आपको जो है वो I P P B U I D I mobile email to Aadhaar linking ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। भाई ये सेलेक्ट करने के बाद रिक्वेस्ट ओ टी पी है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। अब भाई यहाँ पे ओ टी पी जो आएगा इसे आपको सबमिट करना है और फिर कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। भाई कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही दोस्तों आप कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करते हो, यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट जो है वो सबमिटेड सक्सेसफुली लिख करके आ चुका है और आपको रेफरेंस नंबर मिल चुका है, ठीक है। अब भाई इस रेफरेंस नंबर को आपको नोट करके रख लेना है। देखिए अब क्या करना है आपको, आप आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, आपने अपना काम ऑलमोस्ट कर दिया है। इसके बाद जो इंडिया पोस्ट ऑफिस है इसकी तरफ से एक स्टाफ आएंगे, aadhar card के ऑपरेटर होंगे वो, और आपके घर तक आकर के आपका जो aadhar card है उसके साथ में mobile number को link करके चले जाएंगे और इसके लिए वो आपसे पचास रुपये का चार्ज भी लेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों ये जो सर्विस है ना वो भारत के मैक्सिमम शहरों के अंदर जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है और जो डेवलप कंट्री शहर है इसके अंदर यहाँ पे लॉन्च हो चुका है भाई। बाकी कुछ शहर ऐसे भी हैं जहाँ पे ये लॉन्च नहीं हुआ है, ठीक है। तो अगर आपके घर तक ये लोग नहीं आते हैं तो भाई इसका ऑनलाइन कोई भी मेथड नहीं है, ठीक है। कोई भी ऑनलाइन मेथड आप अगर यूट्यूब पे ट्राई कर रहे हो इसके अलावे तो कोई ऑनलाइन मेथड नहीं है। इसके लिए आपको सिंपली नियरेस्ट जो आधार सेंटर है वहीं पे आपको जाना होगा और वहाँ पे जाकर के फिर आपको अपना aadhar card के साथ में mobile number को link करवा लेना होगा, ठीक है। अगर आ जाते हैं तो भाई कोई इशू नहीं है, ईजिली वो लोग कर देंगे आपका काम। अगर नहीं आते हैं तो फिर आपको आधार सेंटर जा कर के अपडेट करवाना पड़ेगा, ठीक है। और चेक कैसे करना है स्टेटस, तो देखिए ये आपको चेक करते रहना है कि वो लोग कहाँ तक पहुँचे हैं, आपका जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हुआ है। इसके बाद आपका स्टेटस क्या है, कब तक आपका जो ये काम है वो हो जाएगा, कब तक aadhar card के ऑपरेटर्स आपके घर तक आएंगे। तो भाई जो रेफरेंस नंबर ये आपको मिला है ना, इस रेफरेंस नंबर को आपको नोट कर लेना है और फिर आपको स्क्रॉल करते हुए ऊपर आ जाना है। जब आप ऊपर आते हो ना तो यहाँ पे click to track your request लिखा हुआ है भाई, click to track your request के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पे जो है वो जो mobile number से आपने यहाँ पे लॉगिन किया होगा, रजिस्टर किया होगा, वो mobile number को आप यहाँ पे इंटर कर लें और या फिर आप जो रेफरेंस नंबर मिला है वो भी आप इंटर करके फेच कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से फेच करने के बाद आपका स्टेटस शो हो जाएगा कि कहाँ तक आपका जो है काम हुआ है, मतलब कब तक वो लोग जो है वो आपके घर तक आ सकते हैं। तो ये यही प्रोसेस है ऑनलाइन का, बाकी कोई भी ऑनलाइन मेथड नहीं है जिसके माध्यम से आप aadhar card को link कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ से आपको आशा करता हूँ कि सारी जानकारी क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी। फिर भी भाई कोई इशू है तो कमेंट बॉक्स में पूछे। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।